सब्सक्राइब करें gurujiworld और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका gurujiworld exam study platform में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आज की सभी महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स को, साथ ही साथ हम लोग जीके के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न भी हल करेंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। पहला प्रश्न लेते हैं अपनी स्क्रीन पर। पहला प्रश्न है, हाल ही में चेन्नई सुपर किंग्स का नया कप्तान किसे बनाया गया है? दोस्तों, बात करें चेन्नई सुपर किंग्स की तो नया कप्तान हाल ही में रविंद्र जडेजा को बनाया गया है। चेन्नई सुपर किंग्स का नया कप्तान कौन है? रविंद्र जडेजा है। बात करें इससे पहले कौन थे इसके कप्तान, तो महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी छोड़ने के बाद रविंद्र जडेजा को नया कप्तान बनाया गया है। अगला प्रश्न लेते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, हाल ही में फीफा वर्ल्ड कप 2022 को स्पॉन्सर करने वाली पहली भारतीय कंपनी कौन सी बन गई है? तो दोस्तों, फीफा वर्ल्ड कप 2022 को स्पॉन्सर करने वाली पहली भारतीय कंपनी बन गई है आपकी बायजूस। फीफा की बात करें दोस्तों तो फीफा का संबंध फुटबॉल से है। मुख्यालय इसका आपका ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है और इसके अध्यक्ष आपके जियानी इन्फेंटिनो है। अगला प्रश्न लेते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है, हाल ही में मारुति सुजुकी का नया एमडी और सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? तो मारुति सुजुकी के नए एमडी और सीईओ कौन बनाए गए हैं? हिसाशी टेकुची आपके मारुति सुजुकी के नए एमडी और सीईओ बनाए गए हैं। यहाँ पर दोस्तों हम लोग कुछ और महत्वपूर्ण कंपनियों के सीईओ को देखेंगे, जैसे कि एप्पल कंपनी के सीईओ कौन है? टिम कुक आपके एप्पल कंपनी के सीईओ हैं। बीएसएनएल के सीईओ की बात करें तो प्रवीण कुमार पुरवार आपके बीएसएनएल के सीईओ हैं। अमेजन के सीईओ आपके एंडी जैसी हैं। यूट्यूब के सीईओ आपके सुसन वोजोन्स्की हैं। फेसबुक के सीईओ आपके मार्क जुकरबर्ग हैं। माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ आपके सत्या नडेला हैं। और इसी के साथ दोस्तों ट्विटर के सीईओ कौन है? पराग अग्रवाल हैं। तो दोस्तों ये कुछ इंपॉर्टेंट नाम थे, आप लोग याद रख सकते हैं। अगला प्रश्न देखेंगे, हाल ही में सेबी के नियमों का उल्लंघन करने के लिए किस बैंक पर 5 लाख का जुर्माना लगाया गया है? दोस्तों हाल ही में सेबी के नियमों का उल्लंघन करने के लिए एक्सिस बैंक पर 5 लाख का जुर्माना लगाया गया है। एक्सिस बैंक की बात करें दोस्तों तो एक्सिस बैंक के सीईओ आपके माधवी पुरी बुच हैं और इसका मुख्यालय आपका मुंबई में है। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों, अगला प्रश्न क्या है, हाल ही में आईसीसी टेस्ट बॉलिंग रैंकिंग में कौन चौथे स्थान पर पहुंच गए हैं? तो आईसीसी टेस्ट बॉलिंग रैंकिंग के अनुसार चौथे स्थान पर आपके जसप्रीत बुमराह पहुंच गए हैं। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों, अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य की पुलिस के साथ भारतीय सेना ने सुरक्षा कवच 2 अभ्यास आयोजित किया है? दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। सुरक्षा कवच 2 अभ्यास ये किसके द्वारा आयोजित किया गया है? भारतीय सेना के द्वारा आयोजित किया गया है। और किस राज्य की पुलिस के साथ किया गया है? तो ये महाराष्ट्र राज्य की पुलिस के साथ मिलकर किया गया है। कुछ और एक्स्ट्रा फैक्ट जानेंगे यहाँ पर। भारतीय सेना के प्रमुख कौन है अभी करंट में?
जनरल मनोज मुकुंद नरवणे आपके भारतीय सेना के प्रमुख हैं। अगर महाराष्ट्र की बात की जाए तो मुख्यमंत्री यहाँ के उद्धव ठाकरे हैं और गवर्नर यहाँ के भगत सिंह कोश्यारी हैं। अगला प्रश्न लेते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न है, हाल ही में किस देश की पूर्व महिला विदेश मंत्री मेडेलिन अल्ब्राइट का निधन हुआ है? तो दोस्तों हाल ही में मेडेलिन अल्ब्राइट का निधन हो गया है और ये पूर्व महिला विदेश मंत्री थी कहाँ की? अमेरिका की। अमेरिका यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों हम लोग कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट जान लेते हैं चर्चित निधन 2022 के बारे में। अभी हाल ही में आपका लता मंगेशकर जो कि आपकी भारत की एक सिंगर थी, गायिका थी, इनका भी निधन हो गया है। शेन वॉर्न जो आपके ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर थे, इनका भी 2022 में निधन हुआ है। बिरजू महाराज आपके कथक नर्तक थे, इनका भी निधन हो गया है। प्रवीण कुमार सोबती ये अभिनेता थे, महाभारत में इन्होंने काम किया था, इनका भी अभी हाल ही में 2022 में निधन हुआ है। इसी के साथ दोस्तों नारायण देवनाथ ये आपके कार्टूनिस्ट थे, पद्मश्री विजेता थे 2021 के, इनका भी निधन हो चुका है। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है, हाल ही में डन एंड ब्रैडस्ट्रीट के अंतर्राष्ट्रीय सलाहकार बोर्ड में कौन शामिल हुए हैं? तो दोस्तों बात करें डन एंड ब्रैडस्ट्रीट के अंतर्राष्ट्रीय सलाहकार बोर्ड में कौन शामिल हुए हैं? आपके रजनीश कुमार शामिल हुए हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों, हाल ही में भारत के किस पूर्व मुख्य न्यायाधीश का निधन हुआ है? दोस्तों हाल ही में आपके पूर्व न्यायाधीश, पूर्व मुख्य न्यायाधीश आर सी लाहोटी का निधन हो गया है। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है, हाल ही में सरकार ने 2025 तक कितने नए हवाई अड्डे बनाने का लक्ष्य रखा है? दोस्तों हाल ही में सरकार ने 2025 तक 220 नए हवाई अड्डे बनाने का लक्ष्य रखा है। यहाँ पर दोस्तों हम लोग कुछ प्रमुख हवाई अड्डों के बारे में जानेंगे, जैसे कि आपका इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पर है? ये आपका नई दिल्ली में स्थित है। छत्रपति शिवाजी इंटरनेशनल एयरपोर्ट ये आपका कहाँ पर है? ये आपका मुंबई में स्थित है। चेन्नई इंटरनेशनल एयरपोर्ट आपका चेन्नई में है। केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट आपका बेंगलुरु में है। कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट आपका कोच्चि में है। इसी के साथ दोस्तों राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट आपका हैदराबाद में स्थित है। तो दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे, आप लोग इसको देख सकते हैं। अगला प्रश्न देखेंगे, हाल ही में रक्षा मंत्रालय में सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों रक्षा मंत्रालय ने हाल ही में सलाहकार के रूप में विनोद जी खंडारे को नियुक्त किया है। यहाँ पर दोस्तों कुछ और नियुक्तियां देख लेंगे हम लोग, जैसे कि एन चंद्रशेखरन को एयर इंडिया के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है हाल ही में। शुभमन गिल और ऋतुराज गायकवाड़ को माई इलेवन सर्किल के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया गया है। रंजीत रथ को ऑयल के अगले अध्यक्ष और एमडी के रूप में नियुक्त किया गया है। अजय भूषण पांडे नियुक्त हुए हैं आपके एनएफआरए के अध्यक्ष के रूप में और प्रभा नरसिम्हन आपकी नियुक्त हुई हैं कोलगेट पामोलिव इंडिया लिमिटेड की सीईओ और एमडी के रूप में। दोस्तों, ये कुछ प्रमुख नियुक्तियाँ थी, आप लोग देख सकते हैं। अगला प्रश्न देखेंगे, हाल ही में अजन्मे बच्चे का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया है? तो दोस्तों, हाल ही में अजन्मे बच्चे का अंतर्राष्ट्रीय दिवस आपका मनाया गया है 25 मार्च को। 25 मार्च को हमने अजन्मे बच्चे का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया है। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों, अगला प्रश्न क्या है? हाल ही में किसने धूसर जल प्रबंध के लिए सुजलाम 2.0 अभियान शुरू किया है? दोस्तों, धूसर जल प्रबंधन के लिए सुजलाम 2.0 अभियान किसने आरंभ किया है? तो दोस्तों, यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा गजेंद्र सिंह, इनके द्वारा आरंभ किया गया है। यहाँ पर दोस्तों हम लोग कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट जान लेते हैं। विश्व जल दिवस जो कि मनाया गया है आपका 22 मार्च को, इसके अवसर पर जल शक्ति मंत्रालय ने धूसर जल तथा रसोई स्नान और कपड़े धोने से या अपवाह के जल के पुनः उपयोग के लिए एक देशव्यापी परियोजना शुरू की है। दोस्तों, ये किसके द्वारा शुरू की गई है? जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा शुरू की गई है। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है, हाल ही में launch Unfilled Barrels India's oil story नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो दोस्तों, अनफील्ड बैरल्स नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? ये पुस्तक लिखी गई है आपके ऋचा मिश्रा के द्वारा। अगला प्रश्न लेंगे दोस्तों हम लोग। अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने तीन हजार एकड़ भूमि पर सत्रह शहरी जंगलों में बदलने का निर्देश दिया है? दोस्तों, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने तीन हजार एकड़ भूमि को सत्रह शहरी जंगलों में बदलने का निर्देश दिया है? सही आंसर हो जाएगा दिल्ली ने। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने इसका निर्देश दिया है। यहाँ पर दोस्तों हम लोग कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट जान लेते हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने अधिकारियों को राष्ट्रीय राजधानी में सत्रह शहरी जंगलों को विश्व स्तरीय शहरी जंगलों में बदलने का निर्देश दिया है। अगला पॉइंट है दोस्तों, दिल्ली सरकार ने दिल्ली को एक आधुनिक और टिकाऊ शहर बनाने के लिए दिल्ली एट the rate दो हज़ार सैंतालीस के अपने विजन के तहत सामुदायिक पार्क की पहल शुरू की है। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों, हमारा जीके का क्वेश्चन है, भारत के उत्तर में कौन-कौन से देश हैं? दोस्तों बात की जाए भारत के उत्तर में, तो भारत के उत्तर में आपका चीन, नेपाल और भूटान देश हैं। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है, डूरंड रेखा जो भारत और अफगानिस्तान के मध्य है कब निर्धारित की गई थी? दोस्तों बात करें डूरंड रेखा की, तो भारत, ब्रिटिश भारत और अफगानिस्तान के मध्य ये रेखा है और ये आपकी निर्धारित की गई थी अठारह सौ तिरानवे में। करंट में ये जो रेखा है ये आपका पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच है। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है कोलाबा पॉइंट कहाँ है? बात करें कोलाबा पॉइंट की तो ये आपका मुंबई में स्थित है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, पंबन द्वीप कहाँ पर स्थित है? पंबन द्वीप ये दोस्तों आपका मन्नार की खाड़ी में स्थित है। अगला पॉइंट देखिए दोस्तों, महेंद्रगिरी की पहाड़ियाँ किन दो राज्यों के तट पर स्थित हैं? दोस्तों महेंद्रगिरी की पहाड़ियों की बात करें तो ये आपका उड़ीसा और आंध्र प्रदेश के तट पर स्थित है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, अगला प्रश्न है, भूवैज्ञानिकों के अनुसार हिमालय पर्वत पहले क्या था? तो दोस्तों हिमालय पर्वत पहले क्या था? ये आपका टिथिस नामक एक समुद्र था। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, कौन सी नदी असम और अरुणाचल प्रदेश के बीच सीमा बनाती है? तो बात करें दोस्तों असम और अरुणाचल प्रदेश के बीच सीमा कौन सी नदी बनाती है? तो शंकोसी नदी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, अरावली की पहाड़ियाँ किस राज्य में स्थित हैं? तो दोस्तों अरावली की पहाड़ियाँ जो हैं ये आपके राजस्थान में स्थित हैं। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, नीलगिरी की पहाड़ियाँ किस राज्य में स्थित हैं? तो नीलगिरी की पहाड़ियाँ तमिलनाडु राज्य में स्थित हैं। नेक्स्ट है देखिए दोस्तों, मंगलोर से कन्याकुमारी तक का तटीय क्षेत्र क्या कहलाता है? तो बात करें मंगलोर से लेकर कन्याकुमारी तक के तटीय क्षेत्र की तो ये मालाबार का तट कहलाता है। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग दोस्तों, आंध्र प्रदेश की पुरानी राजधानी कौन सी थी? तो दोस्तों कुर्नूल आपकी आंध्र प्रदेश की पुरानी राजधानी थी। अगला प्रश्न है दोस्तों, दक्षिण गंगोत्री क्या है? तो दक्षिण गंगोत्री आपका अंटार्कटिका स्थित भारतीय वैज्ञानिक अनुसंधान केंद्र है। तो दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। नेक्स्ट देखेंगे हम लोग दोस्तों, अगला प्रश्न क्या है, भारत की मुख्य भूमि को रामेश्वरम द्वीप से कौन अलग करता है? ये भी काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। तो आदम का पुल जो है दोस्तों ये आपका भारत की मुख्य भूमि को रामेश्वरम द्वीप से अलग करता है। नेक्स्ट देखेंगे, भारत की भूमि का सबसे उत्तरी भाग क्या कहलाता है? दोस्तों भारत की भूमि के उत्तरी भाग की बात करें तो इसको इंदिरा कॉल के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों, सियाचिन ग्लेशियर भारत के किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों ये आपका जम्मू कश्मीर में स्थित है। अगला प्रश्न है, भारत का कौन सा राज्य चीन, नेपाल और भूटान की सीमा को स्पर्श करता है? तो दोस्तों सिक्किम एक ऐसा राज्य है जो चीन, नेपाल और भूटान तीनों देशों की सीमाओं को स्पर्श करता है। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, भारत की सबसे लंबी सुरंग पीर पंजाल सुरंग किस राज्य में है? तो बात करें पीर पंजाल सुरंग की तो ये आपका कहाँ स्थित है? जम्मू और कश्मीर में स्थित है ये।
नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों, भारत का कौन सा राज्य सबसे अधिक राज्य की सीमाओं को स्पर्श करता है? तो दोस्तों, उत्तर प्रदेश एक ऐसा राज्य है जो सबसे अधिक राज्यों की सीमाओं को स्पर्श करता है। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, भारत की मुख्य भूमि की दक्षिणी सीमा कितने अक्षांश है? मुख्य भूमि की दक्षिणी सीमा की बात करें तो आठ डिग्री चार मिनट के अक्षांश पर ये स्थित है। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, रूसी संविधान से क्या लिया गया है? तो मूल कर्तव्य जो है हमारा भारत देश का, ये आपका रूसी संविधान से लिया गया है। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों, फ्रांस के संविधान से क्या लिया गया है? तो गणतंत्र की व्यवस्था जो है ये आपका फ्रांस के संविधान से ली गई है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, स्वतंत्रता का अधिकार ये किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो ये आपका 19 से लेकर 22 अनुच्छेद के अंतर्गत स्वतंत्रता का अधिकार आता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, संचालन समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो भारतीय संविधान सभा के अनुसार संचालन समिति के अध्यक्ष आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, संसद को बुलाने का कार्य किसका होता है? तो दोस्तों, संसद को बुलाने का कार्य राष्ट्रपति का होता है। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, वित्त बिल के लिए किसकी पूर्व सम्मति प्राप्त है? दोस्तों, वित्त बिल यानी फाइनेंस बिल जो होता है, इसके लिए आपके राष्ट्रपति की पूर्व सम्मति प्राप्त होती है। नेक्स्ट देखेंगे, भारत की कार्यपालिका का अध्यक्ष कौन होता है? तो कार्यपालिका का अध्यक्ष आपका राष्ट्रपति होता है। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, राज्य स्तर पर मंत्रियों की नियुक्ति कौन करता है? दोस्तों, मंत्रियों की नियुक्ति राज्य स्तर पर राज्यपाल के द्वारा कराई जाती है। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों, नए राज्य के गठन अथवा सीमा परिवर्तन का अधिकार किसे प्राप्त है? तो दोस्तों, नए राज्यों का गठन करना है या नहीं करना है या सीमा परिवर्तन करना है, इसका अधिकार जो है ये संसद के पास होता है। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, राज्यसभा का सर्वप्रथम गठन कब हुआ था? तो राज्यसभा का सर्वप्रथम गठन आपका 3 अप्रैल 1952 में हुआ था। नेक्स्ट देखिए दोस्तों, संविधान सभा का गठन किसकी सिफारिश पर किया गया था? तो कैबिनेट मिशन योजना की सिफारिश पर संविधान सभा का गठन किया गया था। अगला प्रश्न है, संविधान सभा द्वारा पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां थीं? तो दोस्तों, जब हमारा संविधान लागू हुआ था तब इसमें कुल तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां थीं। काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। अगला प्रश्न देखेंगे, भारतीय संविधान के अंतर्गत संविधान में संशोधन संबंधी पहल का अधिकार किसे प्राप्त है? तो दोस्तों, भारतीय संसद जो है इसको संशोधन संबंधी पहल का अधिकार प्राप्त होता है। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, भारतीय संविधान के अनुसार भारत का स्वरूप कैसा है? दोस्तों, बात करें भारतीय संविधान के अनुसार भारत के स्वरूप की, तो इसका संघीय राज्य का स्वरूप है। अगला प्रश्न देखेंगे दोस्तों, नगर निगम के सर्वोच्च अधिकारी को क्या कहते हैं? तो नगर निगम का सर्वोच्च अधिकारी आपका महापौर कहलाता है।
तो दोस्तों ये थे आज के कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न। इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, साथ ही साथ चैनल को हमारे सब्सक्राइब करें। Thank you.